नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जब हमको कोई सर्विस फ्री में यूज़ करने को मिलती है तब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि कंपनी का जो एक्चुअल प्रोडक्ट है वो आप हो, मतलब आपसे रिलेटेड जितना भी वो डाटा कलेक्ट करती है वो डेटा वहाँ पर आगे बेचती है या खुद इस्तेमाल करती है उनकी इनकम के लिए। डेनियल होबरमैन ने भी यही कहा था कि if you are not paying for the product then you are the product. तो क्या आप WhatsApp आपका चैट्स, आपका सारे डेटा Facebook या किसी थर्ड पार्टी के साथ शेयर करेगा? क्योंकि बहुत घमासान हो रही है इस इशू को लेकर दुनिया भर से लेके भारत तक, और साथ ही साथ बहुत ज्यादा भ्रम भी फैलाया गया है। जाहिर सी बात है, बात जब WhatsApp की हो और WhatsApp यूनिवर्सिटी एक्टिव ना हो, नामुमकिन है। तो दोस्तों इस वीडियो में इस इशू को गहराई से हम समझने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअली में क्या है ये इशू। पर उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, क्योंकि ऐसे ही रिलेटेड टॉपिक पर मैंने ऑलरेडी दो वीडियोस बना रखा है जहां बहुत सारे डिटेल्स और खुलासा कर रखा है मैंने, तो आप इस वीडियो के बाद वो दोनों वीडियो भी देख लीजिएगा ताकि आपको सच पता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो भी ये असली मुद्दा है, ये 4 जनवरी 2021 को आई हुई WhatsApp के नए privacy policy update को लेकर हुआ है। ये नया अपडेट लोगों की फोन स्क्रीन पर ऐसे आने लगे हैं जो आप अभी स्क्रीन पर देख पा रहे हो। इस नए अपडेट में WhatsApp अपना privacy policy को अपडेट करने की बात कर रहे हैं और आपको 8 फरवरी 2021 तक का समय दिया है। या तो आप WhatsApp के साथ एग्री करो या आप अपना WhatsApp अकाउंट डिलीट करो और निकलते बनो। मतलब साफ साफ लिखा गया है कि या तो आप एग्री करो या फिर आप पतली गली से निकल सकते हो। इसमें डिस एग्री करने का कोई ऑप्शन ही नहीं है, बस एक ही बटन है, वो है एग्री बटन, और ऊपर राइट साइड कॉर्नर में एक छोटा सा क्लोज बटन दिया है। और अगर आप क्लोज भी कर देंगे ये नोटिफिकेशन फिर पॉपअप होगा 8 फरवरी 2021 तक। मतलब 8 फरवरी तक आपको ये आते रहेंगे जब तक आप एग्री नहीं करेंगे। और 8 फरवरी तक आपने एग्री नहीं किया, आपका WhatsApp अकाउंट खुलेंगे ही नहीं। मतलब सीधे सरल भाषा में अगर कहूँ, माई वे या नो वे, ये नोटिफिकेशन दुनिया भर के हर लोगों के पास गया हुआ है, यूरोप कंट्री को छोड़कर। यूरोप में क्यों नहीं गया ये अपडेट, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे थोड़ी देर में। अभी आप एक बात सच बताना नीचे कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों में से कितने लोगों ने बिना पढ़े फट से एग्री कर दिया, क्योंकि 90% लोगों का साइकोलॉजी होती है बिना पढ़े लिखे ही, बिना जाने समझे सब agree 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 next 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 करते जाते हैं, क्योंकि कौन पढ़ेगा इतना सारा पेजेस। तो अंधाधुन एग्री करते जाओ ताकि हम अपना सर्विस यूज कर सके। सच कहूँ तो मैं भी नहीं पढ़ता था पहले, और यस मुझे पता है ये बुरी आदत है, पर मोदी जी की कृपा से अब पढ़ने लगा हूँ हर चीज। तो क्या है इस नए privacy policy update में, लोग क्यों इतना विरोध कर रहे हैं इसका? देखिए, अपडेट का पहला लाइन ही लिखा है, अगर आप यूरोप कंट्री से हो तो आपके ऊपर ये अपडेट लागू नहीं होगा। और दूसरी लाइन लिखा है कि यूरोप को छोड़कर पूरी दुनिया भर में ये अपडेट लागू होगी। फिर तीसरी लाइन पर ध्यान दीजिए, WhatsApp ने जस्टिफाई करके कहा कि ये अपडेट से हमें हमारे डेटा को समझने के लिए आसानी होगी और आप तक हम हमारी सर्विस और अच्छे से पहुंचा सकेंगे। इस अपडेट में सबसे बड़ी चीज ये है कि अब WhatsApp आपके कुछ डेटा Facebook कंपनी के साथ शेयर करेगा। और Facebook कंपनीज बोलते ही यहाँ पर बस Facebook नहीं है, यहाँ पर Facebook जितने भी कंपनी ओन करता है वो सारे कंपनी आएंगे। जैसे Facebook तो है ही, उसके बाद इंटरनेट ओ आर जी।
उसके बाद Oculus, work place, open source projects by Facebook, portal, Facebook lite, express wifi, Instagram, तो ये सारे कंपनीज आ जाएंगे। मतलब इनके साथ आपका डेटा को शेयर किया जाएगा। ये डेटा शेयर करने वाली चीज जून 2020 की अपडेट में भी लिखा था, पर उसमें एक ऑप्शन था ऑप्ट आउट करने का। ऑप्ट आउट का मतलब अगर आप ना चाहते हो तो आप डिसएग्री कर सकते हो कि मैं अपना प्राइवेट डेटा नहीं देना चाहता, तो आप डिसएग्री कर सकते थे। पर अभी का लेटेस्ट अपडेट में ये डिसएग्री का ऑप्शन है ही नहीं। अभी बस एक ही ऑप्शन दिया है, वो है एग्री करो या आप WhatsApp चलाना बंद कर दो, माई वे और नो वे। तो सरल सी भाषा में अपडेट यही है। अब असली सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों कि आपका क्या क्या डेटा शेयर किया जाएगा WhatsApp के साथ। देखिए, एक आम इंसान का मेंटेलिटी में privacy policy बोलते ही बस हमारी प्राइवेट चैटिंग की बात आती है और हमारे दिमाग में एक ही चीज आती है तुरंत, क्या आप WhatsApp हमारे प्राइवेट मैसेजेस को भी पढ़ सकेंगे? हम जो फोटोज भेजते हैं, वीडियोज भेजते हैं, वो भी देख सकेंगे वो लोग? तो अब मैं आपको यहाँ क्लियर एंड कट बता देना चाहता हूँ कि जी नहीं, अभी भी आपका WhatsApp कोई मैसेजेस नहीं पढ़ सकता। WhatsApp अभी भी एंड टू एंड इंक्रिप्टेड रहेगा। अब एंड टू एंड इंक्रिप्शन क्या होता है थोड़ी देर में हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है आपको कि कोई थर्ड पर्सन या Facebook या WhatsApp आपके चैटिंग पढ़ लेंगे, आपके मैसेजेस WhatsApp अपने सर्वर में स्टोर कर लेंगे, ऐसी कोई डरने की बात नहीं है। तो जैसे कि मैंने मेरे पहले के भी वीडियो में कहा कि हमेशा प्राइमरी या मूल टेक्स्ट को पढ़ा कीजिए, किसी की भी बात सुनने या मानने से पहले। मैं भी यह कहना चाहता हूँ, मेरी बात पर भी आंखें बंद करके अंधभक्त की तरह भरोसा मत करिएगा। ये वीडियो खत्म होने के बाद खुद भी पूरे अपडेट को पढ़ लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ एक क्लिक कीजिए, अपडेट खुल जाएगा आपके आगे। खैर, अब आप सोच रहे होंगे कि ले अगर हमारे मैसेजेस शेयर नहीं होंगे तो रह ही क्या गया है शेयर करने को हमारे जिंदगी में। जी नहीं, प्राइवेसी का मतलब सिर्फ और सिर्फ आपका प्राइवेट चैटिंग या मैसेजेस नहीं होता। अब सुनिए आपका क्या क्या शेयर होगा Facebook के इन सारे कंपनीज के साथ। ये डेटा होगा आपके WhatsApp मैसेजेस को छोड़कर बाकी सारी चीजें ऑलमोस्ट WhatsApp ले लेंगे। जैसे आपका मोबाइल कौन सा है, आपका मोबाइल का मॉडल कौन सा है, कौन सा कंपनी का है, आपका मोबाइल पर कौन सा टेलीकॉम का सिम है, जैसे कि जियो है, आपका एयरटेल है, वोडाफोन है, वगैरह वगैरह जो भी है, उस पर आपका कौन सा नेटवर्क है, थ्री जी है, फोर जी है, क्या है, आपका वाईफाई सिग्नल स्ट्रेंथ कैसा है, कौन सा कंपनी का वाईफाई आप यूज करते हो, आपका फोन की बैटरी लाइफ कितनी है फिलहाल, मतलब आपका फोन का बैटरी कितना रहता है, कब कितना होगा, सब WhatsApp को पता होगा। आप कौन से टाइम जोन में हो, आपका लोकेशन क्या है, आप अगर WhatsApp पेमेंट करोगे तो वो सब पेमेंट डिटेल्स, आपका आईपी एड्रेस, आपने कौन सी प्रोफाइल पिक्चर लगा रखा है आपके WhatsApp अकाउंट में, आप क्या क्या WhatsApp स्टेटस डालते हो, आपका WhatsApp का प्रोफाइल नेम, आपका सारे कॉन्टैक्ट, मतलब जितने भी फोन नंबर है आपके फोन के कॉन्टैक्ट में, उन कॉन्टैक्ट का भी नाम, प्रोफाइल डिटेल, सारा डेटा आप WhatsApp Facebook को दे देगा। और बता दूं, अगर आप अपना जीपीएस या लोकेशन ऑफ भी करके रखेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि आपका आईपी एड्रेस से आपका लोकेशन एक सेकंड में पता चल जाता है। तो अब आप बताइए, आपका पर्सनल सेटिंग्स के आगे क्या आपका ये सारे प्राइवेसी कम है?
अगर आप सोच रहे हो कि चलो कोई बात नहीं, ये तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आपके जितना बेवकूफ़ कोई नहीं होगा दोस्तों, ट्रस्ट मी। और हाँ, अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर से WhatsApp चलाते हो तो भी आपके लैपटॉप पर ये सारी चीज़ें लागू होगी। अब इस अपडेट में एक चीज़ और साफ-साफ लिखा गया है कि क्या-क्या चीज़ ऑटोमेटिकली WhatsApp आपसे कलेक्ट कर लेगी। तो WhatsApp आपसे आपका यूजेस एंड लॉग इंफॉर्मेशन, आपका डिवाइस एंड कनेक्शन इंफॉर्मेशन, आपका लोकेशन इंफॉर्मेशन, आपका सर्च कुकीज, ये चीज़ें आपसे ऑटोमेटिकली कलेक्ट होती रहेगी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। ना आपको पता चलेगा, ना ही आपको कोई बताने आएगा कि आपका ये सारी चीज़ हम ले रहे हैं, ना ही आपके पास कोई नोटिफिकेशन आएगा। हालांकि गूगल ये सब शुरू से करती आई हुई है और Facebook भी कर ही रही है। इसका क्या इम्पैक्ट है और इससे आपको कैसे मैनिपुलेट करते हैं पॉलिटिकली, सोशली, इसके ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। ये बहुत अच्छी टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों अब दूसरी सबसे खतरनाक चीज जो इस privacy policy में जोड़ा गया है कि अब WhatsApp आपका डेटा ना सिर्फ Facebook को देंगे बल्कि Facebook से एसोसिएटेड अगर कोई थर्ड पार्टी होगी तो उनको भी देंगे। अब ये थर्ड पार्टी कौन सा है दोस्तों? ये थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए आप गेम्स खेलते हो, आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, आप ऑनलाइन म्यूजिक सुनते हो, आप ऑनलाइन पेमेंट करते हो, आप ऑनलाइन जो भी करते हो जितना भी ऐप के द्वारा, वेबसाइट के द्वारा, जैसे कि स्पॉटिफाई हो गया, अमेजोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, कैंडी क्रश हो गया, एसफॉल्ट नाइन जो रेसिंग गेम है वो हो गया, वगैरह वगैरह, दुनिया भर के जितना भी ऐप है जो आप यूज करते हो वो सब थर्ड पार्टी होंगे। और थर्ड पार्टी हर इंसान के लिए अलग अलग होंगे क्योंकि सारे लोग एक ही चीज तो इस्तेमाल नहीं करते हैं ना। हालांकि दोस्तों ये बात Facebook के लिए कोई नया नहीं है। Facebook पहले से ही आपका सारे डेटा थर्ड पार्टीज के साथ शेयर करते आए हुए हैं। आपको अगर भरोसा नहीं है तो ये मार्च 2018 का आर्टिकल है। कैम्ब्रिज एनालिटिका स्कैंडल के बाद Facebook का सारे काला धंधा दुनिया के सामने ऑलरेडी आ चुका था, बस आपको पता नहीं था, ये अलग बात है। तो अब यही चीज WhatsApp के साथ किया जाएगा, मतलब आपका WhatsApp का जितना भी डेटा है वो सारे थर्ड पार्टीज के साथ शेयर किया जाएगा। दोस्तों मार्क जुकरबर्ग ने जब 2014 में 19 बिलियन डॉलर देके WhatsApp को खरीदा था तब उन्होंने कहा था कि चिंता मत कीजिए, WhatsApp को हम Facebook से अलग ही रखेंगे और यूजर्स का कम से कम डेटा लेने की कोशिश करेंगे और प्राइवेसी को हम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट देंगे, सबकी प्राइवेसी की रेस्पेक्ट करेंगे। बट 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 दोस्तों मार्क जुकरबर्ग ने इनडायरेक्टली ये भी कहा था कि हम अंदाजा लगा सकते हैं हमने आइसलैंड के जीडीपी से भी ज्यादा पैसा देके WhatsApp को खरीदा है, तो इसको मोनेटाइज करने का कोई ना कोई तरीका तो ढूंढना ही पड़ेगा। अब दोस्तों 19 बिलियन डॉलर कितना होता है हमारे इंडियन करेंसी में, ये भी सुन लीजिए। ये होगा एक लाख अठारह हजार प्लस करोड़, मतलब one lakh eighteen thousand plus crore. आपका स्क्रीन पर पूरा डिटेल आ रहा है, पॉज करके आप अच्छे से देख लीजिए और कितने जीरो है उसमें उसको गिन लीजिए।
अब नेक्स्ट इस update में सबसे खतरनाक बात है तो वो है जिसका बिजनेस अकाउंट है, और इससे उस नॉर्मल अकाउंट को भी खतरा है जो उस बिजनेस अकाउंट से चैटिंग करेगा। समझिए कैसे? देखिए update में साफ साफ लिखा गया है कि जो एंड टू एंड इंक्रिप्शन होती है WhatsApp के चैटिंग पर, वो इंक्रिप्शन हट जाएगा जब आप किसी बिजनेस अकाउंट से चैटिंग करोगे। और अगर दोनों तरफ से बिजनेस टू बिजनेस अकाउंट बातचीत हो रही है तब भी इंक्रिप्शन नहीं रहेगा। मतलब कोई भी थर्ड पार्टी या कोई भी कंपनी अगर बिजनेस अकाउंट से आपको मैसेज करते हैं तो आपको सोच समझ कर रिप्लाई करना है, चाहे वो इंसान आपका फैमिली से हो, आपका बेस्ट फ्रेंड हो, आपका गर्लफ्रेंड हो, आपका बॉयफ्रेंड हो, या चाहे कोई भी हो, आपको सोच समझ कर ही रिप्लाई करना है। और मैं तो कहूँगा जितना हो सके बिजनेस अकाउंट से चैटिंग अवॉइड ही करिएगा, क्योंकि यहाँ आप WhatsApp ने हैक, फ्रॉड वगैरह वगैरह इनलीगल काम करने के लिए इनफाइनाइट पॉसिबिलिटीज को इनविटेशन दे दिया है कि आओ आओ हमारे बिजनेस यूजर्स के सारे डेटा चुरा के ले जाओ। आप सोच भी नहीं सकते हो इसका परिणाम क्या हो सकता है। और जहाँ तक पॉसिबल हो फिलहाल अपना अकाउंट को बिजनेस अकाउंट मत करिए। WhatsApp के बिना भी आपका बिजनेस बहुत अच्छे से चल सकता है। अब इस नया privacy policy update से सरकारी निगरानी बहुत आसान हो जाएगा। हालांकि सरकार तो चाहती ही थी कि वो सब पे नजर रख सके, ये तो सरकार के लिए सोने पे सुहागा हो गया। देखिए, जैसे मैंने पहले कहा कि आपका लोकेशन, आपका प्रोफाइल फोटो, आपका स्टेटस, आपका अबाउट सेक्शन, आपका WhatsApp प्रोफाइल नेम, आपका मोबाइल का हर चीज जब WhatsApp के सर्वर में स्टोर रहेगा तो मार्क जुकरबर्ग डेटा की घपलेबाजी करने के मामले में कितना गिरा हुआ इंसान है ये हम सबको पता है। वो इंसान पैसे के लिए किसी के भी सामने झुकने के लिए तैयार रहते हैं। कैम्ब्रिज एनालिटिका का केस अच्छे से रिसर्च कर लीजिए, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अब उन लोगों के लिए दिक्कत होगी जो सरकार से सवाल करते हैं, जैसे कि जर्नलिस्ट हो गया, कोई लेखक हो गया, कोई पोएट हो गया, जो सरकार को चुनौती देते हैं, सरकार के खिलाफ बोलते हैं, लिखते हैं, क्योंकि अब उनका लोकेशन तक पता होगा सरकार को। अगर सरकार WhatsApp को एक बार पूछेगा कि इस आदमी का हमें लोकेशन दो, इस आदमी का हमें सारे डेटा दो, तो WhatsApp ना करेगा ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि Facebook कितना गिरा हुआ है, Facebook का कितना बैकग्राउंड कितना खराब हो चुका है, ये पूरे देश, देश की पूरे दुनिया को पता है। पर ये update से पहले WhatsApp कोई भी डेटा नहीं दे सकता था, ना सरकार को ना और किसी थर्ड पार्टी को, क्योंकि उनके पास कोई डेटा होता ही नहीं था, वो कुछ कलेक्ट करते ही नहीं थे, मतलब उनके पॉलिसी के मुताबिक। पर सरकार को भी ये बात ध्यान में रखना चाहिए कि ये नया update सिर्फ हम सिटीजन्स के लिए नहीं है, ये सरकार के ऊपर भी लागू होगी। तो अब सरकार को भी एक्सपोज करना आसान हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा अगर आप ध्यान लगाओगे तो सरकार के लोग मान के चलिए उनका maximum WhatsApp account business account ही होगा, तो सरकार को भी ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है कि वाह वाह क्या update ला दिया मार्क जुकरबर्ग भैया ने। जुकरबर्ग ने जितना सहूलियत सरकार को दी है उतना ही सिटीजन्स को भी दी है। सरकार को एक्सपोज करने के लिए अब कोई भी बड़े-बड़े हैकर्स सरकार की बिजनेस अकाउंट की चैटिंग और बाकी सरकार की जो नॉर्मल WhatsApp यूजर्स है उनका भी सारे अता पता निकल सकेगा। क्योंकि आप सोच के देखो, जब नासा के सुपर कंप्यूटर को हैक कर लिया गया था तो Facebook, WhatsApp, इंस्टाग्राम ये सब कौन से खेत की मूली है किसी एक अच्छे हैकर के लिए। अभी तक WhatsApp कोई भी इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं करता था, तो उनके सर्वर को हैक करके भी किसी को कुछ मिलता नहीं था, क्योंकि उनके सर्वर में कुछ रहता नहीं था। इसीलिए आपने आज तक सुना होगा कि WhatsApp हैक हो गया है, आपने सुना होगा Facebook हैक हो गया, इंस्टाग्राम हैक हो गया, Twitter हैक हो गया। कभी आपने सुना कि किसी का WhatsApp अकाउंट हैक हो गया? ऑब्वियसली अगर आपका मोबाइल खो नहीं गया हो, अगर आपने अपना फोन किसी और को नहीं दे दिया हो, आपका फोन आपके पास रहते हुए किसी दूसरे बंदे ने कहीं और से आपका WhatsApp अकाउंट हैक कर लिया, ऐसा कभी आपने सुना आज तक? कभी नहीं सुना होगा। मैंने तो नहीं सुना अपने लाइफ टाइम में, क्योंकि WhatsApp के पास आपका और मेरा फोन नंबर के सिवा कुछ भी नहीं। हाँ, ये अपडेट लागू होने के बाद भी WhatsApp का जो, जो हमारा चैटिंग है उसको हैक कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि वो एंड टू एंड इंक्रिप्टेड रहेगा। ये अपडेट अनाउंस के बाद एक बात और खूब चल रही है कि क्या आप WhatsApp हमें थर्ड पार्टीज का एडवर्टाइजमेंट दिखाएगा। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, मार्क जुकरबर्ग ने WhatsApp को 2014 में खरीदा था, राइट? पर मार्क जुकरबर्ग ने WhatsApp को खरीदने से पहले ही प्लान कर लिया था कि WhatsApp पर ऐड दिखाएंगे। और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ खुद से, खुद WhatsApp के फाउंडर और को फाउंडर, मतलब जिन्होंने WhatsApp को बनाया था, उनका कहना है। आप स्क्रीन पर आर्टिकल देख सकते हो। और इसी के चलते ही इन दोनों का मार्क जुकरबर्ग से झगड़ा भी हुआ और दोनों ने Facebook कंपनी छोड़ दिया। और ब्रियन एक्टन ने 21 मार्च 2018 को it's time to delete Facebook लिख के ट्वीट भी कर दिया था। आप सोचिए, अब जो इंसान अपना WhatsApp को Facebook को बेच देता है, उसके 4 साल बाद वो इंसान बोलता है कि आप Facebook को डिलीट कर दीजिए। अब आप सोचिए, मार्क जुकरबर्ग ने कितना दूर का सोच लिया था। 2014 से पहले ही उन्होंने 2021 के बारे में सोच लिया था, मतलब कितना दूरदर्शी है। तो मुद्दे की बात, क्या आप 8 फरवरी 2021 के बाद WhatsApp पर ऐड दिखेंगे? तो जवाब है नहीं, फिलहाल तो नहीं दिखेंगे। इस अपडेट में ऐसी कोई बात लिखी नहीं है, पर इस बार इस अपडेट में एक बात साफ लिख दिया है जो पहले किसी भी privacy policy में लिखा नहीं था। इस बार लिखा है कि हम आगे ऐड दिखाएंगे तो आपको हम बता देंगे। सिंपल सा लाइन है, फिर से सुनिए, हम अगर इन फ्यूचर आपको ऐड दिखाएंगे तो हम आपको बता देंगे। मतलब कितना मासूमियत है, देखिए कितना प्यार से बोल रहा है कि अगर हम ऐड दिखाएंगे तो आपको बता देंगे, जैसे हम लोग उनका ऐड का इंतजार कर रहे हैं। मतलब अब मार्क जुकरबर्ग एक खुला सांड की तरह है, जब जो मर्जी वो कर देंगे, कोई रोक टोक नहीं, कोई उनको रोक नहीं सकता। मतलब तो फिलहाल के लिए तो कोई ऐड नहीं आएंगे, पर मैं अंगूठा लगा के गारंटी के साथ आपको अभी इसी वीडियो में बोल देता हूँ, फ्यूचर में जल्द ही WhatsApp पर आपको एड्स दिखाने वाले हैं मार्क जुकरबर्ग। ये मेरा वादा है, ये मेरा गारंटी है। अगर ये सच नहीं हुआ, आप इसी वीडियो के पास फिर आना, डिसलाइक करके चले जाना, क्योंकि मार्क जुकरबर्ग के माथे पे सी थोड़ी लिखा है जो वो 19 बिलियन डॉलर से WhatsApp को खरीद के आपको फ्री फोकट सर्विस देते रहेगा जिंदगी भर। भूल गए क्या आप जो मैं वीडियो के शुरुआत में ही कहा था, if you are not paying for the product then you are the product. अगर आप किसी प्रोडक्ट के लिए पैसे नहीं भर रहे हो तो आप खुद एक प्रोडक्ट हो।
उस कंपनी के लिए। और आपको मैं अभी से बोल देता हूँ, WhatsApp में अगर ऐड आएगा आपको ऐड कहाँ दिखाया जाएगा? आपको ऐड दिखाया जाएगा स्टेटस सेक्शन में, जहाँ अभी आप स्टेटस डालते हो ना, वहीं पे आप किसी का जब स्टेटस खोलोगे तो स्टेटस खोलने से पहले ही ऐड आ जाएगा। ये मेरा गारंटी है, आप देख लीजिएगा। दोस्तों एंड टू एंड इंक्रिप्शन ऐसी एक ताकतवर चीज है जिसे दुनिया की कोई भी ताकत हैक नहीं कर सकता या इसको डिक्रिप्ट नहीं कर सकता। आप जो WhatsApp मैसेज भेजते हो उन्हें कहा जाता है end to end encrypted message. तो क्या मतलब है इसका? इंक्रिप्शन का सरल मतलब है कि किसी भी इंफॉर्मेशन को, मैसेज को, फोटोज को, वीडियोस को या आपका फोन कॉल्स, वीडियो कॉल्स या कोई भी डेटा हो या कुछ भी हो जहाँ एंड टू एंड इंक्रिप्शन लगा हुआ हो, वो एक यूनिक कोड में बदल जाता है। मतलब जिसे पढ़ के या देख के उसका असली फॉर्म या असली मतलब समझ ही नहीं आएगा किसी और को, बस उसको समझ आएगा जिसको आपने भेजा है। एंड टू एंड इंक्रिप्शन का मतलब अगर आप आपके गर्लफ्रेंड को कोई मैसेज भेजते हो तो वो मैसेज आपके और आपके गर्लफ्रेंड के अलावा बीच में कोई नहीं पढ़ सकता। ऑब्वियसली अगर आपने स्क्रीनशॉट लेके या आपका फोन किसी तीसरे इंसान ने ना देख लिया हो तब अलग बात है। अब जैसे आप मोबाइल की नेटवर्क से एक रुपया वाला एसएमएस करते हो या आप ईमेल करते हो, वो सब एंड टू एंड इंक्रिप्टेड नहीं होता। वो आपके और आपने जिसको भेजा है उसके अलावा तीसरा कोई भी पढ़ सकता है या कोई भी हैक कर सकता है या उस पर सरकार या दूसरा एजेंसी नजर रख सकते है, क्योंकि वो सारे डेटा सर्वर में सेव हो जाता है। तो सर्वर से कोई भी आराम से हैक कर सकता है, आराम से उसे निकाल सकता है। पर जहाँ एंड टू एंड इंक्रिप्शन होगा वहाँ कोई कितने भी जासूसी कर ले, कितने भी बड़े बड़े हैकर ट्राई कर ले, उस थर्ड पर्सन को आपका इन्फॉर्मेशन अगर मिल भी जाएगा तो उसको समझ में ही नहीं आएगा कि आपने क्या भेजा। आपने अगर एक डॉट भी भेजा WhatsApp से, वो डॉट वो डॉट नहीं रहेगा, वो डॉट किसी यूनिक फॉर्म में बदल जाएगा, जिसे देख कुछ समझ ही नहीं आएगा। आपके स्क्रीन पर आ रहा है, ये एक एग्जाम्पल है। मान लो इसको मैंने भेजा, मैंने जिसको भेजा वहां पहुंचने से पहले इसका फॉर्म बदल चुका है। देखिए कैसे ये अलग अलग यूनिक कोड में बदल गया है। अब ये यूनिक कोड मान लीजिए की बन गया, एक ताले का चाबी बन गया। अब अगर कोई हैक भी कर ले इस चाबी को, क्या करेगा? इस चाबी को खोलने के लिए पहले ताला तो चाहिए। वो ताला कौन है? वो ताला वो इंसान है जिसको आपने भेजा है, मतलब वो मोबाइल है। उस मोबाइल में जब ये पहुंच जाएगा तब ये खुल जाएगा, मतलब आपने जो लिख के भेजा है वो वहाँ पे खुल जाएगा। और ये हर चीज पे लागू होगा। आपने कोई फोटो भेजा, फोटो भी ऐसा यूनिक कोड में बदल जाएगा। आपका वीडियो भेजा, वीडियो भी ऐसा यूनिक कोड में बदल जाएगा। और आप जो WhatsApp से फोन करते हो, आपका जो वॉइस होता है वो वॉइस भी ऐसा यूनिक कोड में बदल जाता है। आपका वीडियो कॉल ऐसा यूनिक कोड में बदल जाता है। इसीलिए WhatsApp चैटिंग शुरू करने से पहले देखिए क्या लिखा रहता है। ऊपर लिखा हुआ है, देखिए ये end to end encryption chat है जिसको WhatsApp खुद भी नहीं पढ़ सकता है। और WhatsApp खुद भी कहता है कि वो कोई भी आपका चैट्स, आपका कॉल्स, आपका वीडियो कॉल्स वगैरह अपने सर्वर पे स्टोर नहीं करते। और आप खुद लॉजिक लगा के देखिए ना, स्टोर करने का क्या मतलब है? वो सब यूनिक को स्टोर करके वो लोग क्या करेंगे? वो सब तो चाबी है, ताला तो वो फोन है जिसको भेजा गया है। आप बात को सिंपली आप समझ गए हो।
अभी और एक बार आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। सिंपली आपने एक मैसेज भेजा, हाय मैसेज भेज दिया, मैसेज डायरेक्ट तो जाएगा नहीं, किसी के पास बीच में हवा में रहेगा, कोई सर्वर में रहेगा, ठीक है। तो जब आपने हाय बोल दिया, आपसे जब मैसेज चला गया, एक टिक आ गया, ठीक है, वो जब हाय आपने लिखा वो हाई नहीं होगा, तब वो एक यूनिक कोड में बदल गया, उसको मैं चाबी बोलता हूँ अभी, ठीक है, वो एक चाबी में बदल गया। वो चाबी में बदल के आपने जिसको भेजा वहां तक पहुंच गया। अब मान लीजिए वो इंसान का मोबाइल ऑफ है, मान लीजिए उसका नेट ऑफ है, जब तक डबल क्लिक नहीं होगा जिसको आपने भेजा तब तक आपने जो मैसेज भेजा वो एक चाबी बन के ही रहेगा, मतलब वो अभी भी सर्वर पे है। लेकिन मान लीजिए किसी ने हैक कर लिया आपके मैसेज को, हैक करके उसको क्या मिलेगा, उसको मिलेगा बाबा जी का तंबूरा, मतलब उसको चाबी मिलेगा। अब चाबी को क्या करेगा वो इंसान, ताला तो वो फोन है आपने जिसको भेजा, उस फोन का जब नेटवर्क ऑन होगा, उस फोन का जब WhatsApp खुलेगा, तब वो चाबी अपने आप डिकोड हो जाएगा। और जब ब्लू हो गया मैसेज, तब जो हवा में जो ये चाबी था ये अपने आप गायब हो गया, मतलब सर्वर से हट गया ये। और WhatsApp यहाँ तक ये भी कहता है, आपने अगर किसी को मैसेज भेजा, मान लो उसका फोन गायब हो गया आपने जिसको भेजा और आपको पता नहीं है, उसने अपना WhatsApp अकाउंट डिलीट कर दिया, आपको आपको पता नहीं, तब उस सिचुएशन में WhatsApp ने कहा कि हम तीस दिन तक आपका मैसेज को हम अपने सर्वर पे रखेंगे, मतलब ऐसा चाबी बन के रहेगा जिसको कोई पढ़ नहीं सकता। तीस दिन के बाद अगर आपने जिसको भेजा उसका अगर फोन ऑन नहीं हुआ, तीस दिन के बाद ऑटोमेटिकली हमारे यहाँ से आपका वो चाबी, मतलब आपका वो मैसेज यहाँ से डिलीट हो जाएगा। आप समझ रहे हो बात को? यही है एंड टू एंड इंक्रिप्टेड। आप मैसेज भेजते ही आपका मैसेज एक यूनिक कोड या एक चाबी में बदल जाएगा। वो चाबी को छुरा के भी किसी को कोई फायदा नहीं। आप नीचे कमेंट करके बताइए, अगर समझ में नहीं आया तो इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा और बहुत सारे एग्जाम्पल भी दूंगा आपको इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग। तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए कि वीडियो बनाना है इसके ऊपर कि नहीं बनाना है। अब दोस्तों वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको कहा था कि ये नया privacy policy update यूरोप में लागू नहीं होगा, बाकी यूरोप के बाहर हर जगह लागू होंगे। मतलब ऐसा क्या है यूरोप में, और क्या भारत कोई खुला मैदान है, मतलब जिसकी मर्जी आए और जो मर्जी करे हमारे यहाँ। अब सुनिए क्यों। अभी दुनिया भर में privacy policy और डेटा प्रोटेक्शन को लेकर जितना भी कानून है उनमें से दुनिया का सबसे पावरफुल कानून यूरोप का है प्राइवेसी और डेटा प्रोटेक्शन को लेकर, जिसका नाम है जी डी पी आर, मतलब जनरल डेटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन, जो 27 अप्रैल 2016 में लागू हुई थी यूरोप में। और इसी कानून के अंदर मार्क जुकरबर्ग के ऊपर ऑलरेडी यूरोप में केस चल रहा है यही सब डेटा की घपलेबाजी को लेकर। तो अब आप सोच के देखो, क्या मार्क जुकरबर्ग का हिम्मत होगा वहाँ पे ये नया privacy policy लागू करने की? तो यूरोप के ये खतरनाक डाटा प्रोटेक्शन कानून की वजह से वहाँ ये नया update लागू नहीं होगा। बस यही एक सिंपल कारण था उसका। दोस्तों तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है? देखिए, अगर मैं दिल से और ऑनेस्टली कहूँ तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि आप या मैं चाह कर भी इसको बदल नहीं सकते। मैं देख रहा हूँ बहुत लोग आपको सॉल्यूशन दे रहे हैं कि WhatsApp डिलीट करो और दूसरे alternative platform पे चले जाओ, जैसे कि Telegram, Signal ये सब की बात कर रहे लोग, और आपका डेटा वहाँ पे सुरक्षित रहेगा। पर मेरे हिसाब से सिंपल सी बात है, एक जगह दिक्कत आने पर उसे छोड़कर दूसरे प्लेटफॉर्म पर शिफ्ट हो जाना सोल्यूशन नहीं होता।
मान लीजिए, क्या आपका हाथ में दर्द होने पर आप उस हाथ को काट के फेंक देते हो? क्या आपके आंखों में धूल चला जाने पर आप अपने आंखों को निकाल के फेंक देते हो? नहीं ना, बल्कि उसका बाकायदा इलाज करते हो आप और ठीक होने तक सतर्क रहते हो आप उस हाथ को लेके या फिर उस आंख को लेके। तो इसी तरह WhatsApp पे खतरा होने पर Telegram और Signal पे नहीं जाया जाता, तो फिर कहाँ जाना चाहिए? सरकार के पास। और सरकार से पूछा जाना चाहिए कि यार ये बताओ, हम देश के नागरिक है या कोई गली का कुत्ता जो कोई भी कभी भी आके हम पे कुछ ना कुछ थोप के जाते हैं और ना चाहते हुए भी हमें उसकी बात मानना पड़ता है। पूछा जाना चाहिए सरकार से, हम अधिकार वाले नागरिक है या खिलौना है। और सरकार के ऊपर बाकायदा दबाव पड़ना चाहिए और कहा जाना चाहिए आप ऐसा सख्त कानून बनाइए कि किसी की भी हिम्मत ना हो एग्री करने बोलने के लिए। एग्री करने बोलने का दूर, भारत के ऊपर नजर भी ना रख पाए गलत नजर से, वरना आप सोच पा रहे हो WhatsApp की इतनी औकात हो गई, भारत के अंदर बिजनेस करके भारत के लोगों को ऑर्डर दे रहा है कि एग्री करो वरना दफा हो जाओ यहाँ से। ये तानाशाही, ये गुंडागर्दी आप या मैं नहीं रोक सकते इसको। सिर्फ और सिर्फ एकमात्र एक ही उपाय, फाइनल उपाय है, वो है हमारी सरकार, और उन्हीं के हाथ में है ये पावर। आपका Telegram पे चला जाना, किसी और प्लेटफॉर्म पे चला जाना, वो सोल्यूशन नहीं है। वो आप भाग रहे हो। ये प्रॉब्लम WhatsApp में जो आया वो Telegram में भी आ सकता है, Signal में भी आ सकता है। जो अभी लोग आपको बोल रहे हैं कि Signal अच्छा है, मैं भी मानता हूँ अच्छा है, वैसा अच्छा तो WhatsApp भी था ना। तो पैसे के लिए Signal ऐसा नहीं करेगा आपके साथ पाँच छह साल बाद, तब क्या करोगे आप? तो सोल्यूशन वो सब फालतू चीजें नहीं है, सोल्यूशन हमारी सरकार है। सरकार के ऊपर दबाव बनाइए कि वो ऐसा कानून लाए जैसा यूरोप में है। तो दोस्तों मेरा सिंपल सा कहने का मतलब यही है कि हमारी सरकार को भी यूरोप की तरह एक सख्त कानून लाना होगा डेटा प्रोटेक्शन और प्राइवेसी को लेकर। हमारी अभी के आईटी एक्ट इतनी पावरफुल नहीं है जो WhatsApp की ऐसी हरकतों को इनलीगल कह सके कानूनी तौर पर, जबकि ये हमारी राइट टू प्राइवेसी के साथ खिलवाड़ हो रहा है। एक आपको लेटेस्ट अपडेट दे देता हूँ। तुर्की सरकार ने WhatsApp को बॉयकॉट करने का ऐलान कर दिया है इस अपडेट के बाद। तो टेम्पररी सॉल्यूशन के लिए फिलहाल आप WhatsApp को डिलीट करके दूसरा alternative ऐप यूज करो ना करो, वो आपका खुद का चॉइस और मर्जी है, मेरा कोई अधिकार नहीं है उस पर आपको सलाह देने के लिए। इसीलिए मुझे लगता है ये हाई टाइम है, आपको और सरकार को जाग जाना चाहिए, बहुत सो लिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप इस नए privacy policy को अच्छे से समझ गए होंगे। फिर भी आपका अगर कोई दिक्कत है, सवाल है या फिर कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में फील फ्री होकर पूछ सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले और एक नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, नमस्कार।